हाजरी असलाम अलेकुम खौमी उर्दो साइन्स कॉंग्रेस 2018 के दूसरे दिन मैं आप सब का खेर मक्दम करता हूँ जिस तरह पहला दिन बहुत कामियाब रहा है मुझे उमीद है कि उसी तरह आज दूसरा दिन भी उतना ही कामियाब रहेगा आज के पहले इजलास में तीन खुसी खिताबाद होंगे इस इजलास की सदारत जो शक्सियत कर रहे हैं यखिनन वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है अर्दू जानने वाला या बिलखुस साइंस से अर्दू जानने वाला या साइंस से अर्दू में जुड़ा हुआ कोई शखस होगा जो आपको नहीं जानता और आपने मौलाना अज़ाद नैशनल उर्दू युनिवरस्टी के में कई ओहदों पर अपने खिद्मात अंजाम दियें जिन में वाइस चांसलर, रेजिस्टरार, कंट्रोलर आफ एक्जामिनेशन, फाइनाइनस ओफिसर खाबिले जिक्र है और अभी भी वो डिपार्टमेंट आफ डिरेक्रेट आफ ट्रांसलेशन और पॉब्लिकेशन से जुड़े हुए हैं मैं अदबन प्रोफेसर एसे वहाब से गुजारिश करता हूँ कि वो डायस पर तश्रिफ लाएं आज के पहले मुखरर डॉक्टर अब्दुल मोईश शम्स सहाब है मैं उनका मुखतसर तारुफ कराना चाहूँगा आप पेशे से एक सर्जन है, माहिरे चश्म है, आई स्पेशलिस्ट है और साथ ही साथ आप साइंस को अर्दु में फरोख देने में दिल्चस्पी रखते हैं आपने रांची उनिवस्टी से MBBS की डिग्री हासिल की और अलिगर मुसलिम उनिवस्टी से MS की डिग्री हासिल की आपने हिंदुस्तान, एरान और साथ एरफ के मुक्तलिफ अस्पतालों में अपने खिदमफ अंजाम दिये हैं बतोर आई स्पेशलिस्ट आपने अपने खिदमात अंजाम दिये हैं और सर में सर में बहुत ही खिदमत खल्ब का जजबा है और इसी जजबे के चलते हुए उन्होंने अफरिका, एशिया और हिंदुस्तान के कई शहरों में जाकर गरीब लोगों का मुफ्त में आँख के ऑपरेशन किया है और तकरीबन अपने जो केरियर है उसमें उन्होंने एक लाग तक आँख के ऑपरेशन किये हैं डॉक्टर अब्दुल मुईश शम्स को ना सिर्फ नश्टर पर बलके खल्म पर भी उतना ही कंट्रोल और महारत हासिल है आपके इसी सिल्सले में आपके इसलाथी और साइंसी मजामीन शाया हुएं कई जगा पर आपका मानना है कि जिस तरह साइंस का इन्फरमेशन दूसरी जबानों में दूसरी जबान के आउडियंस में पहुँचता है उसी तरह उर्दु जानने वालों में भी साइंस की मालूमात उसी तरह पहुँचनी चाहिए इसी जबे के चलते हुए आपने कई एहम मौजवात पर अपनी किताबें लिखी है जिन में जिसमो जान जिसम बे जान हमारी आँखे और आब हयात खाबिले जिक्र है आपकी इसी खिद्मात के लिए आपको पिछले साल नाशनल अर्दु साइंस कांगरेस में निशान आजाद से भी नवाजा गया है मैं अब अदबन गुजारिश करता हूँ कि वो आए और अपना खुबाद पेश करें अस्सलाम अलेकुम रहमतुल्ल्ह वरकातु मैं आप तमाम हाजरीन का शुक्र गजार हूँ और अपने टॉपिक पे आने से पहले चंद कलमात पेश करना चाहूंगा कि ये सारी महनत और सारा ये जोड जो है वो प्रफसर अस्तम परवेश साहब हमारे बाश्चांतर मानू की महनत से है ये हमारी बड़े आरजु थी तमन्ना थी कि हर साल हम लोग एक बार मिलें और आपस में इजहार ख्याल और तबादले ख्याल करें बहराल तो अब तक तीन पहले हो चुका था ये चौथा है और यही से हमने पिछले साल भी एक शेयर पढ़ा था आली का है जुस तजू के खूब से है खूबतर कहां अब ठैरती है देखिये जाकर नजर कहां तो अलहमदो पहली से दूसरी दूसरी से तीसरी और ये चौथी माशाला बहुत कामयाब कानफरेंस हम लोगों की रही है और जितनी महबत और खूबत हम लोगों में पैदा हुई है अल्ला इसको कायम रखे और नजर बत से बचाए पिछले तीन कांफरेंस में मेरा एक ही मौज़ू था मदरसा और साइंसी तालीम उस इशू पर मैंने मुखतलिफ कांफरेंस में मुखतलिफ इशू पर डिसकस किया और लोगों को बेदार करने की कोशिश की मगर मेरे ख्याल में बात कुछ आगे बढ़ ही नहीं जिसका इंतिबा हमने किया था वो अब सामने आ चुका है और मदरसे पर कड़ी नजर है पुरे हिंदुस्तान है और हम वहीं हैं अड़े हुए कि हम नहीं जो निजाम है मदरसे का वो वैसे ही चलेगा साइंस से कोई तालब नहीं है और उत लोगों ने कोशिश भी की ब्रिज कोर्स और ये वो तो वो एक तज़्यूबा हो रहा है देखे कहां तक सक्सेस्फुल होता है बहराल तो हम उसे दिल से जोड़े हुए थे और मेरी बड़ी खाहिश थी कि ये रिवाज पैदा हो के मदारिस में भी साइंस की तालीम दी जाए इस बार हमने मौदू चेंज कर दिया वो आउट अफ दी वे था हम दूर थे उसे अपने मौदू से मदरसे को लेकर अब हम अपने प्रोफेशन वाले मौदू पे आते हैं ये भी बहुत ही आहम मौदू है और चूँके हम प्रिवेंशन और ब्लाइंडनिस से भी जुड़े हुए है और अपने सब्जेक्ट से ही हम उसी वही बली रोजी रोटी है तो हम उस पर डिसकस करना चाहेंगे उन चीज़ों को और इसमें भी हम इंतबाह पेश करेंगे अभी और आपको अंदाज़ा होगा कि जिस तरह से माहौल जो है वो दुनिया का बदल रहा है और पूरा गलोबल जो वार्मिंग हो रही है वो क्यों हो रही है इसके असबाब मौटनी वाले बताते हैं और साइंटिस्ट बताते हैं इकालोजी पूरी चेंज हो रही है तरकी के तरफ हम लोग गामजन है और दिन रात नए नए इजादात हो रहे हैं और आज कल हमको फक्र है कि हम डिजिटल वर्ल्ड में हैं डिजिटल वर्ल्ड बहुत अच्छी चीज है सुनने भी भी अच्छा लगता है और हर चीज हाथ में है हमारे एक टेली फून पे सब कुछ है लेकिन साइंस ने इजाद तो किया लेकिन इसके खराबात से हमको आगाह करना होगा तो हम दूसरी चीज़ों पे तो नहीं जाएंगे लेकिन आख से इसका तालुख हम पैदा कर रहे है और कोशिश किया है हमने कि एक मुखतसर से मकाले में अपना वो अपनी राए पेश करें बहरा तो अब शुरू करते हैं हम के आंसू और हमने उसका टैटल दिया है आंसू अनमूल मोती तो अगर आप से सवाल किया जाए कि आंसू क्या है तो जाहिर सी बात है यकिन आपका सादा सा जवाब होगा आंसू एक आभी माददा है अदीब और शायर की नजर में आंसू जजबात और इहसासात का तरजमान है बकदर जौग मेरे अश्क गम की तरजमानी है कोई कहता है मोती है कोई कहता है पानी है तो थोड़ी देर के लिए अदीबों और शोरा से इतिफाक कर लेते हैं नेक्स्ट बढ़ते जाएगे आगे आगे थोड़ी देर के लिए अदीबों और शोरा से इत्फाक कर लेते हैं चाहे दुखो चाहे सुखो साथ निवाते हैं आंसू जीवन के हर मौका पर शामिल हो जाते हैं आंसू आंसू जीवन का हिस्सा है महज से लहज तक आंसू से वास्ता है गर्चे नौयत हर दोर में मुखतलिफ और इसका जोहूर भी मुखतलिफ है उम्र की हर मंजल पर इनसान के आंसू निकलते हैं बच्पन में तलब जब बच्चा रोता है तो मां उसको दूद देती है दर्द उसको तकलीफ होती है तो माँ पहुँच जाती है उसको बेकली महसूस होता है कि उसको वो बुला रहा अपनी आँखों से आँसूस जवानी में निदामत, शर्मिंदगी और हिज्र बुढ़ापे में इज़ इनकिसारी वक्त के गुजर जाने का मलाल और कुर्ब इलाही का खौफ आँसू कभी हर्बा कभी मगर मच का आँसू जो आप समझते हैं बहुत इस्तेमाल होता है कभी खुशी ये बे सबब नहीं आए हैं आँख में आँसू खुशी का लम्हा कोई याद आ गया होगा अब ये देखना है के दीनी और शर्य ये इतबार से निक्स्ट दीनी और शर्य ये इतबार से आँसू की क्या कद्र कीमत है हदीश की रोश्टी में रसूल पाक से लिए लगाल सलम का कौल है कि तीन आदमी की आँखें जहन्नम नहीं देखेंगी वो जिसकी आँख राह खुदा में पहरदारी करे वो जिसकी आँख खौफ खुदा से रोए वो जिसकी आँख हराम चीज़ों को देखने से परहिश करे और दूसरी जगे रवायत है कि रसुल लग स्वेश ने फर्माया जिसने अल्ला को याद किया और अल्ला के डर से उसकी आँखों से आंसू उसकी आंखों से आंसू बहकर जमीन पर गिरा तो रोज और ग्यामत उसे अज़ाब नहीं दिया जाएगा ये हमनों का इमान है अब दूसरा अल्लामा अखबाल ने भी आंसू की तर्जमानी यों किया है मोती समझ के शान करीमी ने चुन लिये गत्रे जो थे मेरे अर्के इन फाल के लेकिन आंसू का साइंस क्या है आंसू कहां बनता है नेक्स्ट आंसू कहां बनता है इसका काम क्या है इसका सफर और मन्जिल कहां है आंसू के मुरक्बाद क्या है आंसू हमारी जिन्दगी के लिए कितनी अह्मियत रखता है ये ऐसे सवाल है जो अकसर हम गोर नहीं करते है चलें इस अनमूल मोती की तलाश में गोता लगाएं बकॉल गालिब देखें क्या गुजरे है कत्रे पे गोहर होना तक आशू 24 घंटा हस्व जरूरत मिगदार में बनते रहते हैं और अपना काम निप्टा कर गायब हो जाते हैं जो हमें मालूम नहीं हैं आम हालात में आशू हमें नहीं दिखते लेकिन अक्सर गहर तबई तहरीकात से मतास्र होकर आँखों में नमी डबडबाहट छलक और बहाओ की कैफियत पैदा होती है तब आशू नजर आते हैं इसके बाद आशू एक मखसूस निजाम के तहट जिसे निजाम दमई कहते हैं बनता रहता है और ये जिसम इनसानी का अहम हयातियाती अमल है आशू के लिए हमारे जिसम में आलात दमई यानि लेक्राइमल एपरिटस है जिसके दो हिस्से हैं नमबर वन लेक्राइमल ग्लैंड गदूद दमईया और कनात दमईया लेक्राइमल पैसेज तो एक जगा प्रोड़क्शन हो रहा है और उसके जिम्म ये काम हुआ कि तुम अपना काम शुरू करो और वो काम शुरू कर देता है पलक जपकते हैं आशू आगे बढ़ लाता है आगे बढ़ने के बाद वो पहुंचता है आँख के कोने में कोया जिसको कहते हैं कोया में पहुंचता है कोया में दो सुराख है पैंक्टम कहलाता है वो एक उपर में की पलक में और नीचे दूसी नीचे की पलक में दो सुराख है उस सुराख में ये दाखिल होता है और कनली कुलाई के जरिया एक छोटी सी पतली सी नाली से ये आंसू की थैली जो नाक के साइड में होता है उसके अंदर जाता है ये और वहां जमा होता है और आहिस्ते आहिस्ते थैली के नीचे एक नली लगी हुए जिसको कहते हैं नेजो लेक्रेमल पैसिज तो नेजो लेक्रेमल पैसिज के जरीए कत्रा कत्रा वो नाक में जाता है और नाक के मेंब्रेंस में नाक में आपने देखा होगा कि गर्मी है तो वहां वो वखार बनके खतम हो जाता है तो यह इसका सफर है बना आसू यहां उसका यहां पर ग्लैंड है नीचे और्बिट के ऊपर में छट में जो बादाम के शकल का है और वहां से एक नालिया निकलती है बारे से चौदे नालिया जिससे वो आसू आते रहते हैं मुस्त प्रफ़ लगा 24 घंड अब यह आसू को कमांड कहां से मिलती है इसके लिए तीन नर्व्स है जिसम में आसू के बैकवक तीन तीन आसाब महरिक होते हैं लेक्राइमल नर्व क्रेटर पेट्रोसल नर्व और है सिंपैसिटिक नर्व यह तीन आसाब आसू को बनने में इसको आगे बढ़ने में मौाविन होते हैं नेक्स्ट यह मुक्तसर सा एक फोटो है जिसमें लक्राइमल ग्रैंड उपर दिख रहा है और छोटे-छोटे नलके लगे हुए हैं वो वहां से पानी निकल रहा है कैनले कुलाई और आता है यह बहता हुआ फिर कोने में पहुंचता ह है कोने में जैसे कि हमने बताया कि वह पंक्टं है उपर में और नीचे में और इससे आंसु की थैली में और फिर वो नीचे जाता है नेक्स्ट अब यह देखें कि आंसू तो अभी हमने कहा कि कोई कहता है मोती है कोई कहता है पानी है वो पानी नहीं है बलकि उसमें कई मु लिपिड, लाइसोजाइम, लेक्टोफेरीन, और लाइपोकेलीन, लेक्रिटीन, इमुनोगलोबलीन, ग्लुकोज, यूरिया, सोडियम और पोटेशियम होता है। इसकी अलग-अलग मगदार है, मैं उस तफसील में नहीं जाना चाहता है। अब ये आशू जब आँख पे आ जाता है, तो और दूसरे अफराजाद से मिलके वो टियर फिल्म बनाता है। टियर फिल्म इस लिए बनाता है, कि आशू को जैसे हमने कहा है, नाइटी जाइन परसेंट वाटर है, तो वो एवपरेट कर जाएगा फॉरण। लेकिन अल्लान ने ऐसा निज़ाम बनाया है, कि आशू को ठहराता है वो, और करनिया पर यानि varieties बनाता है जिसको कहते हैं टियर फिल्म, नेक्स्ट प्लीज, तो तीन लेयर होती है, तो सबसे उपसे ऊपड़ेर वाली परत जो होती है वो लिपिड लेयर कहलाती है, और एक्वस लेयर है और तीसरी है म्यूकस लेयर इन तीनों का काम है कि लिपिड लेयर जो है वो चर्विदार है रोगनी है यह एवपोरेट करने नहीं देता है दूसरे वो एक्वस लेयर हुआ और आखरी लेयर जो कॉर्णिया के कंटक्ट में रहता है वो म्यूकस लेयर कहलाता है जो आंसु को फेलने में मदद देता है कॉर्ギिया पर वो droplets नहीं होता है बलके फेलने में उसकी मदद करता है नमबर वन करनिया और मुलतेहिमा यह इस तरह से आंस यह से हैं के लेर्स है नियर्स अब आसू का का क्या है फिजियोलिजी अफ़ टे एस नमबर वन कार्निया और मुलतहिम यह नि कार्निया और कजिंग्टाइवा को हर वक्त तर रखना नमबर दो कर्निया की घजाई परवरिश और शफाफ रखना तीन, करणिया की सतह को चिकनाई फरहम करना और चार, करणिया और मलतहिमा पर से गंदगी हटाना पाँचवा है, करणिया और मलतहिमा को इनफेक्शन से बचाना छठा है, इन इताफ के लिए मुनासिब सतह तयार करना ये छे काम उसके जो अहम है इसके बाद, आती है बात, निक्स्ट, कि जैसा कि हमने जिक्र किया कि आंसु 24 घंटे बनता रहता है, लेकिन कभी कभी आप जो देखने वाला आंसु है जिसको हम देखते हैं कि अगर कोई रो रहा है, या उसके आंक से आंसु आ रहा है तो वो इस तरह से बाटते हैं कि आंसु की किसमे क्या किया है, नमबर वन, असासी आंसु, जो बेजल टियर्स है, जो बनते रहते हैं, करनी और मलतहमा को नमी, चिकनाई और घजाईयत फरहम करना, दूसरा जजबाती आंसु होता है, फिजियोलिजिकल टियर्स, खुशी, गम औ गुसा, दर्द औ अलम में निकलने वाला अज़ाफी आंसु, और तीसरा है, इस्तरारी आंसु, रिफलेक्स टियर्स जैसे प्यास काटते वक्त हमारे आंख से आंसु आता है, या बाज गैस, खुसुसन टियर गैस के रद्दे अमल से निकलने वाला आंसु, ये भी आंसु जो बन रहा है, और जो इस्तरारी आंसु है, या रिफलेक्स, ये ज़जबती आंसु है, उसमें फर्द गिया है, तो असासी आंसु, शबरोज बनने वाले आंसु में यकसा मुरकबात हैं, दूसरा जजबती या नफियाती आंसु में लि शियर अंकेफिलिन, एक ए enzyme है जो गुद्रती तोर पर मुसक्किन है तीसरा आसू गैस आम फाहम जुबान में CS याई यानि साइनो कार्बन गैस कहलाता है यह नेक्स्ट आप ले आए नेक्स्ट तो CS गैस कहलाता है जो एक किस्टम का एरोसॉल है यानि जर्रात हैं जो जो रकीक या गैस से मिलने पर आसू पैदा करते हैं नेक्स्ट आसू कसर से बनने के तिब्बी असबाब क्या है आसू अगर बन रहा है तो नमबर वन आख के किसी हिस्से में सूजा ना जाना नमबर दो करनिया या नाख के अंदर महर्रकात पैदा हूँ नमबर तीन नजला वजुकाम और इस्तिरारी आसू रिफलेक्स टियर्स असासी आसू के मुकाबले में कसरत से बनते हैं नेक्स्ट ये एरिया है आँक के पास नाख का एरिया जब जुकाम हुआ तो ज़्यादा आसू बनने लगता है नेक्स्ट प्यास से इंजाइम, नेक्स्ट, हाँ, येई, येई, येई रोकिएगा, सिंथेज नाम का खामरा इंजाइम जो प्याज में मौजूद होता है, अमाइनो एसिट सलफॉक्साइड को सल्फॉरिक एसिड में बदलता है, और अनिस्टेबल सल्फॉरिक एसिड तब सिंप्रोपेंथियल इस ऑक्साइड में तबदील हो जाता है, जो हवा में तहलील होते ही, आँखों के रब्द में आते ही, वो देदमिया में तहरीक पैदा करता है, जिसके नतीजे में आँचु बनने लगते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट, तो रोने का साइंटिफिक सबब क्या है, पुदरती आँसू से परे, हमारे दिमाग, यानि सेरिबरम में, एहसास गम औ अलम के पहुँचने से, निजाम दरून अफजा, यानि एंडोक्रीन सिस्टम में हरकत पैदा होती है, और इस्ट्रेस हॉर्मोंस पैदा होता है, जिससे आँसू बनना शुरू हो जाता है, और ये शेर मबतलाए दर्द कोई उजव हो, रोती है आँख, किस कदर हम दर्द सारे जिसम की होती है आँख, इसके बाद, जजबाती आँसू, इमोशनल टियर्स, इंतहाई जजबाती महौल में खाह, इनसान सक्त तनाओं में हो, गम औ गुसा और दर्द औ अलम हो, जब आँसू आते इसलिन खारिज होता है, जो गुदरती तोर पर एक मसक्किन है, रिलीफ पैदा करता है, आँख तो बेशक जड़ा नम हो गई, दर्द की शिदत मगर कम हो गई, तो नेक्स्ट, हाँ, आगे बढ़िए, आसू में, यह हम पहले आगए, क्या, हाँ, आसू जिसमें इनसानी के लिए इतना ही एहम है, जितना जिसम के लिए आँख, यह बहुत इस पर कौर कीजिएगा, कि आसू की इंपोर्टन्स कितनी है, अगर आसू नहीं हो, आसू बंद हो जाए, तो हमारी कौर्णिया जो है, वो ही हो जाएगी और हम कुछ भी नहीं देख सकेंगे, ना भी नहीं हो जाएगी, तो पहला है, कि इसमें मौझूद प्रोटीन और अमीनोगलोबलीन आँखों की दफा के लिए है, लेक्टोफेरीन की मौझूदगी और फूनस से बच जाती है, आँख की गंदगियों को बहा ले जाती है, और बसारत में शफाफियत की जामीन है, नेक्स्ट, अब आसू, परचा आगे हमारे पास, शॉट करना है, कि और आगे बढ़ें, आसू में कमी यानि आँखों में खुश्की पैदा होती है, आँखों में सुर्खी, अब उसमें कैसा महसूस होगा, आँखों म सुर्खी होगी, आँखों में जलन, आँखों में चुभन, ठकावट का हिसास, आँखों में कसावट, और धुनलापंद होगा, नेक्स्ट, अब जिस बात की तरफ आप हमारा इशारा था कि डीजिटल दुनिया और आसू, हम डीजिटल दुनिया में जी रहे हैं, घंटों स्मार्ट फोन, लैब टॉप, टैबलेट्स और टेलिविजन में टेलिविजन स्क्रीन पर सर्फ होता है, हमारी आँखें आम हाला से मुक्तलिफ चंद बार ही जिपकती हैं, जो आँखों में खुश्की का बास होती हैं, और आँखों में मुक्तलिफ कि परिशानियों का मौ से अब इसको हम इसमें आपका वो हमने गिनवा दिया सारा नेक्स्ट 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 तो अब क्या करना है अगर हम फोन यूज कर रहे हैं टैबलेट्स यूज कर रहे हैं कंप्यूटर यूज कर रहे हैं तो क्या करना है पस चबायत कर तो ट्विंटी ट्विंटी ट्व आएगे यह क्या है कि 20 सिकंड का ब्रेक जिसमें नजरें स्क्रीन से हटते नंबर दो 20 फिट दूर उस वकफा में देखें 20 सिकंड के लिए रोकें और देखें दूसरी तरफ और 20 मिनट का वकफा मसलसल काम के दौरान 20 मिनट काम करके थोड़ा रिलाक्स हो फिर 20 यह कानून ब भूलें नेक्स्ट तो यहां कौरान पाक की यहाद सभी जानते हैं कि कितनी बड़ी नेमत है और इस नेमत से कैसे इनका हो सकता है फब आया अलाई रब्रकुमातुकजबा नेक्स्ट अब टेक हो मेसिज जो है घर ले जाने वाला पैगाम जो है वो यह है कि आपकी आँखें आपकी मुहाफिज हैं आप इसकी हिफाज़त कीजिए शुक्रिया कोई सवाल अगर हो अगर कोई सवाल है तो आप पूछ सके हैं यह अकसर पुतली ऊपर चली जाती है जी हाँ पुतली ऊपर चली जाती है हाँ हाँ कब यह उपर जाती है हाँ तो वो होता यह है कि यह आँशु से कोई से तालुक इसका नहीं है लेकिन आपका जवाब हम दे दे हर आदमी सोते वक्त आँख सीधे नहीं रखता है उसकी पुतली ऊपर ही जाती है आप ऐसे भी आँख बंद कीजिए और सो हैं तो आँख पुतली यह अल्ला का नजाम है यह भी प्रोटेक्शन का कि हमारी कॉर्णिया को बचाना है तो वो उपर चली आती है लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि यह जो कनेक्शन है इसमें थोड़ा सा डिफेक्ट आ गया तो कभी कभी ऐसी ऐसा माहौल पैदा हो जाता है कि आँख खुली भी है तो पुतली उपर ही रह गए होता है यह नर्व डिफिसियंसी है इस वज़े से है और जी आशू में जी तो उसमें एक बात आपको बता दें कि उम्र के लिहास से आशू जो नॉर्मल है वो कम हो जाता है कम हो जाता है लेकिन जो तिबी उसका वजह जो है तिबी वजह जो है वो यह है कि निकासी उसकी जो है काईदे से नहीं होती है वो रुक जाती है थम जाती है वो भी हर चीज वीक हो जाती है वो सुराख में आसू नहीं जा पाता है जिस तेजी से जाय करता था जवानी में तो यह बाहर की तरफ आता है तो यह रिफ्लेक्स है तो यह रिफ्लेक्स है सबसे पहला सवाल जो आपने पूछा था वो यह था कि बाइक चलाते हैं तो वो रिफ्लेक्स टियर है जो हवा जो आपको लगती है आँख में तो उस से उस रिफ्लेक्स की बज़े से आँसू आता है और खास करके आप देखेंगे कि सर्दी के जमाने में ऐसा होता है गर्मी में अतना नहीं होगा जितना सर्दी में होता है और दूसरा कुश्चिन जो आप का था वो तो हूँ वो तो हमने बता दिया रीडिंग अचा ने नी उसका कोई तरह नहीं है उसके कोई तालुक नहीं है रीडिंग का भी वो एक लंबी चीज है लेकिन आपको इन शाट बता दें कि हमारा जो लेंस है आंग के अंदर जो लेंस है वो नजदीक के लिए और दूर के के लिए फोकस करता है लेंस हमारे आंक का यू होता रहता है तो पुरा लेंस जो है वो जनीवल से टिका हुआ है उस जनीवल में कमी आ जाती है जिसके वैसे उस तेजी से वो फैलता और सिकुरता नहीं है इस तरह से लेकिन 40 साल के बाद नियर के लिए चश्मा जरूरी हो जा जिसको सवाग करना है साथ सवागी के लिए एक सिर्थ कर्मेंट है कमेंट ये कि दूरि शाहर ने इसके डेबज़ का मैथमेडिकल मेकैनिजिम क्या है इस पर हुब सारा काम होता है प्रूर्ड मेकनिक्स के जरी है, कि हम किस तरह की मॉडलिंग करें इस फिलिव की, तुरू पार्शल डिफरेंशल एक्वेशन, कि इसके डेमेज़ कम हो, और इस सिफ पब्लिक को इतला देने क्ली है, कि डाक्टर साथ जो हमारे कंटेक्ट में हैं, उस मैथमेटिशन के, जो ट जाक अखिए, आपको इस पताया सोडियम है, वो लिस्त जो बताई, कमपोजिशन उसका, लास्ट में था पोटेशियम न्सोडियम, तो अक्सा जैसा होता है, जो हम रोते हैं, तो आख वो मुह में चला जा जाता है, लगसे, और वो नमकीन पता जलता है, अज़ शुक्रिय सर आंसू की एहमियत पर एक बहुत ही मालूमाती मिखाला पेश करने के लिए बेशक आंखें अल्ला की दी हुई अजीम नेमत है एक बार फिर आपका बहुत बहुत शुक्रिया अब जो अगले मुखरियर है उनके बारे में मैं ये कहना चाहूंगा जैसे कि कल बात हो रही थी कि इस कांफरेंस की एवरेज एज स्पीकर्स जो है बहुत कम हो रही है इस साल काफी कम हो गई तो हमारे जो अगले खुसी मुखरियर है डॉक्टर सेयद सलावत दीन काफी यंग एज के है और मैं उनके बारे में सिर्फ यही कहना चाहूंगा कि वो मिसाल है कि किस तरह उर् युनिवेसिटी से MSC किया और IICT में अपना रिसर्च शुरू किया और Swiss Government की fellowship पर University of Bern Switzerland में अपना PhD किया है और वहां से वो United States of America में दो postdoc किये हैं बहुत ही reputed institute में एक था स्क्रिप्स रिसर्च फेलो और Stanford University में आपने अपना दूसरा postdoc किया अब वो मौजुदा हमारे पॉलिटेक्निक में एसिस्टेंट प्रोफेसर की हैसियत से काम अंजाम दे रहे हैं और साथी साथ उर्दू पर उनकी काफी महारत है और कई इनके रिसर्च पेपर्स इंटरनेशनल जर्नल्स में शाया हुए हैं क्योंकि वक्त कम है मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि व क्यूरिक मैं एक स्कूल प्रोग्रामिंग के लिए गया था बच्चे को मोटिवेट करने के लिए और केमिकर्ट्यमिक पर बताना था मुझे कि इसकी क्या है और कैंसर की बच्चे ने सवाल किया अब यह तो बहुता है इनसर तो साधिया होता है इलाज भी होते आ रहा है प तो मैंने का देखिए पुलिस तो कई जमाने से चोड़ भी कई है पुलिस की महजुदगी में भी चोड़ी होते रहती है बलकि पुलिस वालों को वक्ती तार पे अपनी एक्यूपमेंट्स और टेक्नालोजी को अपनाना पड़ता है इसी तरह साधिदा वक्त की तार पे ज शरू हुआ और आवाखिर में काफी जूर और काफी बहतरीन इसके नतायच सामने आते गया और यह फील बढ़ते गई इसको केमिस्ट्री और प्रोटियोमिक्स के इश्टिराक से अमल में लाया गया मैं काफी नेक्स लाइड चाहता हूँ तो भाई जैसे किसा एक नज़र आप कैंसर पदालें कि दुनिया में इतनी तरफियों के बावजूद हमने कई हट तक कुछ बीमारियां जैसे मतलब पलेक था पूलियोफ था इसको काफी हट तक एरेडिगेट करने में या खतम करने में काफी इससा अपनाया लेकिन कुछ बीमारियां आज भी हमारे लिए एक चालेंज बनी हुई है अगर मैं 21 मीं सदी का सबसे बड़ा चालेंज अगर कहूं अगर सहती एतिबार से तो कैंसर जिस तेजी से फैल रहा है तो यहां पे शरा देखिए आप 1990 से लेकर किस तरह से 216 तक इतने दावे इतनी चीज़ें इतनी टेकनालोजी आती है अब मै अगर कहूं तो मुक्तलिफ तरह कि उसके बावजूद इसकी शरा मसलसल बढ़ते जाती है और आज दुनिया में हर साल 8.8 मिलियन लोग इसमर्स का शिकार बनते हैं और हमारे हिंदुस्तान में तो इसकी आलत और भी अबतर है मैं अगर कहूं तो आप लोग को ताजब होग अब सोचिए इसके लिए क्या लाहे अमल है? क्या लाहे अमल है? किस तरह इसको हम बचा सकें सबसे पहले? और पär जो मुक्तला हैं उसको किस तरह से ट्रीट कर सकें उसके बारे में मैं कЕमिकल प्रोटियोमी की तरह से बताऊंगा. प्लीज नेक्स स्लाइड और एक स्लाइड ये भी उसी की मतलब है कि ये है कि 2030 तक अगर यही रफ्तार से बढ़ता जाए तो इसे जो मतासरा है उसकी तेदाद और 50 पिसद जियादा हो जाएगी और मनने वालों की तेदाद 60 परसन जियादा हो जाएगी ये भी मैंने वर्ल्ल हिल्थ आर्गनाज़िशन के वेपेज से लिया मैंने रिफरेंस दी है अगर कोई इंटरिस्टेड हो तो लिख ले नेक्स प्लीज और हिंदुस्तान में मैंने बताया कि काफियत तक तश्वीश ना के तश्वीश की वज़ा ही है कि ये मर्स की कोई जाहरी अलामतیں नहीं हो होता है लेकिन अफसोस और बेहत लामे फिकर की बात है कि हमारे यहां ये परसंटेज्स तरटी से लेके सेविंटी तक ही मौज़ुद है और इसकी कई वज़वाता है लेकिन एक बड़ी वज़़े मैं सब की आपकी तवज्य चाहता हूं कि 50 परसंट हमारे लाइफ पर मनसर है मैं एक स्लाइट बता हूंगा इसके बात तो प्लीज इसलिए यह हमारे लिए बहुत ही अहमियत का बाहिज है तो मैंने सोचा क्यों ना हम इस पे कुछ तायकीक और हमारी तवानाहियं सब्सक्राइब करें जिसे नसीफुन अमुरा को बलके उस गरीब तक भी को हैं हाँ तो एक चोटी सी मैंने मुवी के कोशिश किए अगर आवास कम कर दें आप तो बहतर है क्योंकि देखने में इनसान को उस खल्वी सते तक हमको पहुंचने का मौखा मिलता है कि खल्वी सते पे होता क्या है मेरा यह इरादा था कि मैं आपको एक वीडियो बताओं ज ताकि आप अपनी नजर से खल्वी सते तक जहां तक एक आम नजर पहुंचने नामुम्किन है वो देखना चाह रहे थे तो भाई सबसे बड़ी ड्राबैक या बॉटलने का अगर मैं कहूं तो इस इसकी पहचान क्योंकि जैसे हर मर्स की कुछ अलामात हैं कुछ डाइगना कांसर ना सिर्फ एक बीमारी है बलके सब्वों बीमारियों को मजमुआ हैं और आज तक ये बात समझने से खासर हैं साइसना के इतनी तहकीक के बावजूद कोई एक ड्राग सब के लिए या फिर मपार्टिकॉलर कांसर के लिए हाला के बहुत अच्छी टेक्नालोजिस कीम बड़ी खुशी हुई के कार्टी टेक्नालोजिक एक इन्हों ने किया खुवत मदाफ़त को किस तरह से खुवत बखशी जाए कि वो खुद लड़ने के खाबिल हो जाए तो अलहम दोल्ला अर्दो में भी ये बहुत ही अडवांस नालेज बलके दो माह पहले वाली वैसे केमिकल इम्यूनोटरापी का सिस्टम तयार किया कि अगर सॉलिड ट्यूमर पे आप इंजिक करें तो वहां के खुवत मदाफ़त के निजाम को हुँचा करकर उससे लड़ने की सलाहियत पैदा करते हैं और 80 तो 90 परसंट उसे खतम कर देते हैं प्लीज नेक्स कर दें तो मैं यही चाहता हूँ किस तरह से केमिस्टी को इस्तमाल करते हैं तूर प्रोटियोमिक की इन्फॉमेशन लेते हुए इस मर्स को जल्द से जल्द पहचानना सबसे बॉटन नेक मैंने जो कहा है वो है ताके जब अगर इस मर्स को सत खलाई सते हुपर या पहलने स पहले पकड़ा जाए या रोक दिया जाए पहचान दिया जाए तो इसके इलाज में 80-90% मदद मिल सकती है प्लीज नेक्स तो मैंने एक दो प्रोटीन को चुना जो कैंसर में सबसे अहमियत के हामिल है लेगमीन नामी इस प्रोटीन है तो इस प्रोटीन के एक्टिविटी क को हम लोग समझने के लिए किस तरह से हमारे एक्सपरिमेंट के इस्तिमाल किया मैं वह बताना चाहरा हूँ नेक्स स्लाइड प्लीज इसको कायते है एक्टिविटी बेस प्रॉप यानि एक कीमियाई मालेक्यूल है जो मुखतरी फिसों पर मुनसर है और सबसे पहले इस माल लोफोर है बहुती कलरफुल कंपाउंड है जो आम हालत में कोईचर की मौजुदगी की वज़े से कलर नहीं देता लेकिन जब यह प्रोटीन से रियक्ट होता है तो यह कोईचर रिलीज हो जाता है केमिकल रियक्शन होता है प्रोटियोलासिस और यह प्रोटीन इसके साथ बैंड हो जाता है और यह कलरफुल कंपाउंड होता है और इस कलरफुल कंपाउंड की वज़ा से इसकी शिद्ध को यह पिर इस से हम लोग मेजर कह सकते हैं मेजिंग के जरीए और मैं यह बहुत बात कह रहा हूँ जो खलवी लेवल पे जो बिलकुल कोई जाहरी अलामते नामुम्किन है उस वक्त हम लोग इस टेक्नालोजी के जरीए इसको डिटेक्ट कर सकते हैं तो अगला स्लाइड होता ही है कि एक दफ़ा क्लिक करें जैसे कि मैंने बता है यह प्रोटीन मालिक्यूल है केमिकल मालिक्यूल और लाकेंड की मेकैनिजम जैसे हम लोगों ने उसके बाद हम लोग इसको रीड आउट करते हैं और मैं बताना चाहता हूँ कि इमेजिंग जैसे एकसरे बगहरा लेते हैं पहचानने का भी दो तरीका होता है एक नौन इन्वेसिव और इन्वेसिव जिसमें तक्लिफ दी जाए या फिर कोई मुखतलिफ जिसम का हिस्सा लिया जाए वो इन्वेसिव है नान इन्वेसिव बगहर कोई सब्जेक को तक्लिफ दीए आप एकसरे की तरह इसको एकसरे करके उसके नतायच देख सकते हैं तो आगे स्लाइट पर जाएं तो यह है इसका डिजाइन वक्त होता तो मैं बता पाता लेकिन देशे में तबती रिकनाइस करते हैं जिस प्रोटीन को रिकनाइस के लिए बनाएं गए तो उसका इस्तेमाल वारेट के तावर पर इस्तेमाल होता है और इस पेसिफिसिटी यानि एफिशियंसी बढाने के लिए एफिकैसी बढाने के लिए बिल्कुल जहां पर रिकनाइस करना है उसके लि उसको उसकी साफ़ और उसके फंक्शन को मुकरपल तावर पर समझा जाता है प्लीज नेक्स लाइड तो वह यह प्रोटीन जैसे मैंने कहा कि लेगिमीन की एहमियत क्या है यह लेगिमीन की एहमियत से हम इस बात समझने के खाबिल हो गया है कि मतलब समझ सकते हैं कोशिश करते हैं काफी मदद मिलती है कि actual क्या तबदीली उन खलियों में आती है जो म्यूटेट होते हैं जो प्रोटीन लेवल पे और काउन से वो प्रोटीन हैं जो इनकी मदद करते हैं तो अवराल मकस्द ये है कि क्या उन प्रोटीन को किसी केमिकल मालिकूल से उसी जगे इनिबिट करें या अरेस करें ताके वो फाइलने से बचें तो उसी गोल के तहरे चलाता तो इसे कैंसर बायो मारकर्स और मैंने खुदा मना डिफेंस सिस्टम के बारे में आप लोग को ब जाती है उसी तरह एंजाइम को उस फंक्शन के लिए खुदरत लिवाँ पर पहुंचाती है उसको और एक्सपरेशन अफ एंजाइम कहते हैं और उसी गैवर्ड को हम लोग आइजमार करके तावर पर इस्तेमाल कर रहे हैं तो नेक्स लाइड प्लीज ये मेरा दूसरा वा और फिर जैसे तीन मारायल होते हैं पहले डिजाइन होता एकिस तरह डिजाइन करते हैं फिर इसकी तैयारी फिर इसकी बैयलोजिकल एक्टिविटी देखी जाती है और पिर कारेक्टोराइजिशन होता है तो नेक्स लाइड प्लीज और जार भी एक आप क्लिक कर सकते एं ये दोनों, और एक क्लिक करें, प्लीज, तो ये दो तरह के हमारी एक्यूपमेंट्स है, जिसको इमेजिंग के तोर पे हम लोगों ने इस्वाल किया, और मैं नेक्स स्लाइड पर जाके बताना चाहता हूँ कि हम रेजल्स कैसे हैं, प्लीज, नेक्स, ये हमारा सेट अप है, तज्रीबे का तरीख अमल है, यहां पर हम लोग इंजेक करते हैं, कैंसर इंड्यूस करते हैं, चूहों पर, क्यूहें काफी मुशाबएत, इंसान से ये भी दूद पिलाने वाले जानदार हैं, मेहमेलियन से, और जो भी तज्रूबात होते हैं, जियादा तर इहीं पर होत है, यह सीटी स्कैन के तरही स्कैन करते हैं, और मुतासरा इलाखे को देख सकते हैं, और यह अमल आप देखें, एक से दो घंटे के अंदर होता है, प्लीज नेक्स लाइड, और यह भी बताना चारे हैं, क्लियरेंस भी हो जाता है बाड़ी में, रुक नहीं जाते हैं, कोई और यह यहां पर लंग कैंसर के लिए, यह एक दवा जो साओ गुना जियादा खीमत में मौझूद है, उसकी हम लोगों ने बहुती खीमत कम करकर करके बताई हैं, और दोनों का आप देखें, तो कोई, वो नहीं फार्त, और एक प्लीज, लास्ट मैं करके खतम करना चारा ह यह भी वही है, दूसरे और एक, मैं यह रिसरच के बारे मों बताना, और एक स्लाइट प्लीज, थोड़ा सा मैं आगे जाना पड़ रहा है, कमपाउंड के लैबरेडी डिजाइन करनी पड़ती है, प्रोटीन की इन्फरमेशन लेकर, तो हम लोगों ने एक छोटी से लैब करें, उस प्रोटीन को बढ़ावा देने से रोग दिये, फिफ्टी परसेंट, एटी परसेंट और नाइंटी परसेंट, और इसी की बनियाद पे हम लोगों ने किसको कैसे तैयर किया, मैं इस स्लाइड में बताना चाहरा था, कमी की, बस चार स्टेप्स में, बारा स्टेप करदा चार कंपाउंड में, यहां पे इसकी एक्टिविटी साओ के खरीब, प्लीज नेक्स्ट, और इसी को फर्दर और इनिबिट उसके लिए, इमेजिंग के लिए, और मैं, नेक्स्ट प्लीज, एक चीज़ मैं बताना चाहरा हूँ, इस वर्क को आलमी तोर पे सहराया ग और मैं अपने आपको, मतलब यह बताना चाहता हूँ कि एक क्लिक करें, आप तो को तो अंदाजा होगा अगर पढ़ें, तो यूं तो इस प्रोटीन के बारे में पिछले 40 साल सा खयास आ रही है, चल रही थे, लेकिन हमारे इस सारे ग्रूप की मेहनत से, और भी इस तिफर ये मैं लास स्लाइड ये बताना चाह रहा हूँ कि देखे के मेस्टी से हम कितनी मालुमाग हैं, तो यकीन हमारी अगर यही महीम चलते रही, लोगों को एजुकेट करते रहें, किन से बचना है, क्या है थियाती तदाबीर अपना ना हो, तो हम लास्त दूर की बातें, उस म दर्मियान में पात, मेरे उस्ताद भी यहां बैटें, मैं एक बात बताना चाह रहा हूँ, मुईस सहाब का मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ, और कई दफ़ा डिसकेशन्स होती है, मुईस सहाब से जमानों में खरीब होने की वज़े से, और आप सब का शुक्री आदा कर है कि आप काफी आला दर्जे का रिस आ रहे हैं, अगले हमारे मुखरिर में लतीफ है, इन से मुतलिख यह कहना चाहूंगा मैं, कि यह फील्ड में काम करने वाले लोग हैं, मैदान में काम कर रहे हैं, यह फाउंडर है, इल्म फाउंडेशन के, जिसके तहत यह मुबाइल स चलाते हैं, और साइंस एकाडेमी है, और पिछले साल युनेसको लाइट येर के सिलसिले में इन्होंने खरीब 10,015 जादा वाक्त नहीं लोगा, मेरा टॉपिक बहुत छोटा है, हम लोग साइंस दान किस तरीखे से, आप लोग जानते हैं कि साइंटिफिक रिसर्च में हम उन्हों के सिलसिले में भी हमको सारी चीज़े मालूम हैं, क्योंकि आप लोग जादा पड़े लिखे हैं मेर से, और ये चीज़ को जानते हैं कि हमारा जो आने वाली नसल है, या जो तैयार होरी नसल है, उन लोग जो साइंटिफिक रिसर्च में आ रहा हैं, वो बहुत कम ह उसी को हम लोग ने जब एनलाइस किया तो हमको ये चीज़ मालूम चली कि अगर हम जाके यूनियर्सिटी में साइंस को आम करने के लिए, साइंटिफिक रिसर्च को आम करने के लिए अगर कोशिश करते हैं तो प्राब्लम ये होता है कि उनका एक माइंड सेट बनावा होत है कि मुझे पढ़ते ही जो है नौकरी हांसिल करना है बड़े कंपनी में जाना है तो वो साइंटिफिक रिसर्च के तरफ कॉंसेंट्रेट नहीं करते हैं तो हम लोग ने छोटे बच्चों पर काम करना चालू किया मेरा बैग्ग्रांड जो है मैं डिफरेंट बैग्रांड मैं डिफरेंट्र से आया मेरा बैग्गरांड मर्चिड नेवी में था मैं यह मर्चिड नेवी ऑफिसर था अभी गॉर्नमेट आफ तैलंगाना में डिप्टी जिए सेकरेंटि तैलंगाना मैनुरिटी रिसिदेंशल स्कूल यह हरें पर से सतार बच्चों को हमने तालिम दे रहे हैं जिसमें 75% minority student है, 5th से 12th class तक free education with accommodation boarding facilities के साथ में है, तो ये भी एक बड़ा कारणा में है, वहाँ पर मैं दे deputy secretary के rank से जो है, वहाँ पर अपने कारणा में दे रहा हूँ, ये मेरा personal work है, Muslims Contribution Towards Science and Scientific, ये छोटा कर दो है वहाँ को आप में है, और रहाँ पर एब कारणाम, में तो लिए लेख वैब आपने की वाडिक सब्सक्च कर दोते करो दो चिएकार, और दोतीश है, वाँ पर दोतीज़ेगा, रहाँ कि आपने साथे, वेधा आपने की दोताले हैं का तोकी किताह, पलूजने हैं, We intend to transform classrooms from rote to realistic, transform teachers from tellers to doers, transform students from dependent to independent thinkers. यह 45 सेकेंड मेरा जिस्ट है जो मैं आपको बताना चाहा हम क्या कर रहे हैं। थोड़ा मैं इसके थोड़ा डिटेलिंग करता हूं कि हम लोग ने 2009 से मैं इस फिल्ड में काम कर रहा हूं मुसल्मान की कामया में या तैखी खारता और तज्रूबात क्यों हम साइंस दान वो दोर में पैदा कर सके और हुकूमत नहीं की चली जिनका साइंस में हिस्सा आगे था चाहे वो आज का हो पहले का हिस्सा हो ग्रीक सिविलाइजेशन रोमन सिविलाइजेशन मुसलिम सिविलाइजेशन फिर आप यूरोपन सिविलाइजेशन या यूरो आज यूएस का सिविलाइजेशन हमारे उपर क्योंकि वो एक ही मकसद है साइंस इनोवेशन और इन्वे Technologies Foundation हमने खायम किया जिसके तहत हम बचों को scientific research scientific research के तरफ motivate at the engage करना चालू करते हैं next slide लिए इसमें हमारा curriculum जो है अभी तक हम 56,000 student को इसमें engage करे हैं different school colleges unit cities में जहां पर हम school colleges unit cities में जाके scientific experiment अगर हवा है तो क्यों है पानी है तो क्यों है अगर हिच्टू ओ है तो hydrogen कहा है पानी में और oxygen कहा है segregation हर चीज experimental science को करके बताते हैं मैं शुक्रू गुजार हूँ प्रोफेसर वहाफ खैसर साब का और हमारे mm तख्रीखान साब का क्योंकि ये लोग पहले यहाँ पर थे जिनोंने मोबाइल साइंस लैब का कॉंसेट इंटर्डियूस किया था हदरबान में उनके ही नक्षे खदम पे चलके हम आज मैं इस बड़ी सी एक बस को हम लोग convert किये हैं जो scientific research center में और जो है ये उसकूलों को जाकर काम करती है इसमें हम लोग 2013 में इसको किये हैं जिसमें हम 350 experiments हम मोबाइल साइंस लैब के द्वारा कर सकते हैं physics, chemistry and biology ये तीन subjects पे हैं यहाँ पर अल्ला का ऐसान यह है कि हमारे साथ में एक तीन retired professor professor साई प्रकाश और professor हमारे जो है डाक्टर रतन तुर्की साहब और retired professor सत्यानन साब हदरवा सेंटर यूनियर सिटी और डाक्टर दीवया जैसे professor समलों के साथ में associated है और बोड पे डाक्टर आयमत कमाल जैसे लोग साहब भी है जो इस project को हमारे को support करते हैं experimental activities design करने के लिए mobile science lab एक operational bus है जो आप थोड़ा सा बस का glimpse देखे थे उसको मैं images बताता हूँ यह 40 sitter school bus को हमने convert किया convert करके जो है उस schools में जाके इस तरीखे के हम लोग one to one experiment करते हैं तीन professors जो है classes में जाते हैं daily basis पे जाते हैं यह ऐसा नहीं है कि यह हफते में एक दिन जाते हैं अभी 2013 से मुझे corporate funding at Tech Mahindra जो company है software बनाती है under corporate social responsibility में मुझे 25 लाक रुपे का fund देती है जिसके तहत हम government to schools को adopt करके साड़े 5000 बच्चों को हम लोग scientific methodology में systematically train कर रहे हैं basic sciences में यहाँ पर हम लोग ने बच्चों का science ही knowledge increase किया science में marks increase किये experimental science में उलों को increase किये scientific research project hypothesis plan and experiment conduct and experiments के projects देते हैं जो international paper present करने का methodology है वो class 8th, 9th and 10th के बच्चों को बताते हैं वो methodology के तहट बच्चों को project कराते हैं हमारे पास में nearly about 10 लाक रुपे के sensors है vernier company के जो international standard scientific research करने के sensors यूज़ करते हैं बच्चे paper करने के लिए यह each and a experiments हम लोग classroom में जाके बताते हैं respiration system आप देखते हैं live lungs यानि कि अगर हम respiration का निजाम बताने जा रहे हैं या brain बताने जा रहे हैं या eye बताने जाते हैं तो हम बकय की आख लेके जाते हैं classroom में हम बकय का lungs लेके जाते हैं classroom में हम बकय की kidney लेके जाते हैं classroom में sister यह अगर दिशिक्शन्स करके वहां पर बच्चों को experimental methodology में train करते हैं next द्लाइब यह mobile science lab है 40-seater school बस जो हर दिन school को जाती है newsletter देली एक दिन Dad बस एंगेज रहती है, पूरे उस्कुलों में विजिट करने के लिए, प्राइबिट सुस गोश्च को भी जाते हैं, गवर्मेंट सुस्कुलों को भी जाते हैं, लेकिन ज्यादा काम हमारा गवर्मेंट सुस्कुल्स में ही है, नेक्स्ट अभी हमारी नेक्स्ट है साइंस अकैडेमी हम लोग जब ये मोबाइल साइंस लैब स्कुल्स को लेके जा रहे थो हमारे को एक दुश्वारी ये आ रही थी कि कोई बच्चा साइंटिफिक रिसर्च में इंट्रेस्टेड है तो वो बच्चे को प्लाटफार्म नह है जहाँ पर जाके ले लेकिन मैं एक साइंस दान बना चाह रहा हूं तो कोई यूनियर्सिटी की लैब ओपन नहीं रहती कोई क्लास्रूम की लैब ओपन नहीं रहती टीचर इक्यूमेंट को हाथ लगाने नहीं देते प्रोफेसर इक्यूमेंट को छीने नहीं देते तो उ पर जो है हम लोग नारायन गुड़े पर यह साइन्स एकाड़ेमी खायां किया है लेक्स इमेंट जहां पर हम बच्छों को लाके यहां पर आकरीच चिराग इंटरनाशनल यूनियर्ट सिटीज में बच्छों को जाने के लिए साइंटिफिक पेपर पर अगर मुझे साइन्स एकाड़ेमी का यह मकसद यह रहा कि इसको भनाया इसलिए गया कि अगर आप साइनिफिक रिसरच करना चाहं करना चाह रहें तो हमारे एकडेमी वो वाक इन करिए, एन्रोल होईए, हम आपको सारा सपोर्ट देंगे, सारा मेट्रियल देंगे, सारी सेसिलिटीज देंगे, ताकि आप वो साइंटिफिक रिसरच के लैडर को आएस्ता आएस्ता पार कर सके, और जब आप कॉलेजस में जाते हैं, वहाँ पर जाके आपको यह डिजाइन नहीं होगा, कि भई, मुझे यह करना है, यह करना है, पहले से ही आप यह मेथडोलोजी को फालो करके करते हैं, यह चीज, यहाँ पर हम लोग 100 गौर्वर्मेंट टीचर्स को ट्रेंड किये हैं, अभी नेक्स एकडेमी की एर में हम 250 गौर्म है, टीचर महां बैठी भी रहती है, यहाँ से लेक्चर देके टीचर डेमो करके जाता है, यह एक्सपोर्ट डेमो करके जाता है, टीचर्स को भी हैंड्स ओन लर्निंग का प्रॉब्लम है, वो टीचर एक्डेमी में हम 2020 के बैचेस करके हैंड्स ओन लर्निंग हर टीचर्स क के द्वारा जो है टीचेर्स उसको 40 to 50 एक्सपेरिमेंट्स को कर सकते हैं यह किट्स में हम पूरे एक्टिविटी शीट और एक्सपेरिमेंटल का पूरा मेट्रियल देते हैं उसकोल्स में जाके गौर्रमन्ट उसकोल्स में करने के लिए यह चंद इमेजस हैं साइनस अकडमी के और यह प्रोग्राम है हम लोग जो चला रहे हैं उमीद कर रहे हैं कि आगे से हम फिरसे इबने सीना अलरादी जैसे साइंसदान पाइदा कर से के हिंडिस्टाइब साइब कोशिश की कि ग्यारा बज़ा तक ये सेशन खतम करूँ सदारे जी तखरीर क्या है कुछ नहीं है इसलिए कि इतने अच्छे आज के तीनों भी जो स्पेशल लेक्चर्स हुए हैं ये फील्ड के लोग हैं डाक साब ने भी जो काम किया है और आप तो देख चुके हैं इतिफाक से मेरे इस्टुर्ड भी निकल गए और वो भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि 1998 में उर्दू यूसिटी का खाइम होना एक बहुत हमारे लिए एक बहुत बड़ा इनाम साबित हो सकता है जो हो रहा है काम हो रहा है 98 में हैदराबाद में साइंस अवेरनेस और प्रोमोशन ट्रस्ट भी खाइम हुआ था जिसका नाचीस ट्रस्टी कम सेकरेटरी था आज भी हूँ ये के वो और प्रोफेसर एमेम तखी खाइख साब जो किमिस्टी के बहुत ही माहर शख्सियत है साइद बहुत खराब है उन बहुत से मगराज मखास्ट थे लेकिन दोहजार दो में शमीन साब के इडिशन पर मैं यहां अर्दो यूर्स्टी आ गया ऐसा नहीं हुआ कि मेरी यहां मेरा यहां दाखला किसी इंटर्वी की बिना पे हुआ या किसी नोटिफिकेशन देखकर शमीम साब ने मुझे शमीम साब भी वन अफ दर ट्रस्टी मेंबर थे उसके तो हमने काफी काम किया उसमें ये ये अमारे प्रोफेसर एमें तखी खाफ था एक मुबाइल फोर्म मुबाइल नैब बनाना लेकिन लतीफ साब में बहुत अच्छा काम किया है उसको तक्मील करके तो इसलिए मैं बजाए सदारी तक्रीर करने के ये आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि मैं भी समझी एक लिहाज से इसमें एक लेक्चरत था शुक्रिया है अब ये इजलाज इस्तिताम को पहुचता है आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया अब हम चाय के लिए चलेगे और क्यूंके जुम्हा है वक्फा मेरे खाल से सिब दस मिनिट का हम वक्फा लेंगे च और इसके बाद पैरलेल सेशन से एक यहां पर होगा और दूसरा सीपीडियोंटी आउडिटोरियम है मुचता है